न्यूजीलैंड की ODI series में मिली हार, अब रोहित वापसी करके नागिन डांसर्स पर करेंगे वार।
कैसी अपमानजनक बातें कर रहा है लड़का ये।
अरे मैं तो सिर्फ अपमानजनक बातें कर रहा हूं। अभी टीम इंडिया तुमको अपमानजनक हार देगी ओडीआई और टेस्ट दोनों सीरीज में, और फिर हम करेंगे। लेकिन उसके लिए केएल राहुल को एक लंबी छुट्टी पे भेजना पड़ेगा, नहीं तो वो अपनी कला का बेहतरीन प्रदर्शन करके बांग्लादेश को चांस दे सकते हैं हमें थोड़ा कंपटीशन देने का।
बात तो सही है।
चलिए मेरे यानी Prashant Kapoor के साथ देख लीजिए क्या होनी चाहिए बांग्लादेश के खिलाफ पहले ओडीआई में टीम इंडिया की Playing 11। यार सबसे पहले तो मुझे जानना है कि ये न्यूजीलैंड के खिलाफ जो सीरीज थी ये क्या मतलब क्या सोच के रखी गई थी यार। जब सावन का सीजन चल रहा है न्यूजीलैंड में तो मैच इंडिया में रख लो ना। छह में से चार मैच तो तुमने बारिश में धो दिए यार, मतलब
कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर।
चलो अब जो हो गया सो हो गया। एटलीस्ट बांग्लादेश में वेदर तो साफ है, सारे मैच होंगे। और एक बारी स्क्वाड पे नजर मारे तो इंडिया में वापसी कर ली है सीनियर दिग्गज ओपनर्स रोहित शर्मा और केएल राहुल ने, जिन पे मेरे को बिल्कुल भरोसा नहीं है। और जिस पे भरोसा था सूर्यकुमार यादव और हार्दिक पांड्या, उन्हें छुट्टी दे दी गई है। अच्छा, इनके अलावा स्क्वाड में है विराट कोहली, शिखर धवन, ईशान किशन, श्रेयस अय्यर, ऋषभ पंत, अक्षर पटेल, शार्दुल ठाकुर, राहुल त्रिपाठी, दीपक चाहर, मोहम्मद सिराज, उमरान मलिक, कुलदीप सेन, रजत पाटीदार, शाहबाज अहमद और वॉशिंगटन सुंदर। भाई से स्क्वाड क्यों कह रहे हो, कुनबा क्यों नहीं घोषित कर देते? और ये राहुल त्रिपाठी और कुलदीप सेन जैसे बंदों को तो मालूम है कि भाई हमको तो मिलना ही नहीं है मौका खेलने का जब तक केएल राहुल के फोन में से एमएमएस नहीं डिलीट हो जाता। मुझे तो लग रहा है कि शायद शिखर धवन को भी मौका ना मिले इस टूर पे खेलने का। तो भाई इन्हें बस पिकनिक पे लेके जा रहे हैं कि भाई चलो बेटा चलो आओ तुम्हें दिखाते हैं छोटा मेरा मतलब है बांग्लादेश दिखा के आते हैं, चलो।
गजब बेइज्जती है।
चलो अब देरी ना करते हुए चलते हैं Playing 11 की तरफ। देखो रोहित शर्मा तो कप्तान है, तो ओपनिंग पे तो लॉर्ड रोहित ही आएंगे और उनका साथ लॉजिकली फॉर्म को देखते हुए तो देना चाहिए शिखर धवन को, या फिर लेफ्ट हैंड और राइट हैंड कॉम्बिनेशन को देखते हुए ईशान किशन को, लेकिन देंगे किंग लॉर्ड यानी केएल राहुल। फिर तीसरे नंबर पर one and only king Kohli, चौथे नंबर पर दिखेंगे संजू सैमसन की जगह हड़प के बैठे हुए श्रेयस अय्यर। फिर पांचवें नंबर पर नजर आएंगे जिनकी फॉर्म बिल्कुल नीचे और ईगो बिल्कुल ऊपर जा चुकी है, ऋषभ पंत। फिर छठे नंबर पर शुरू हो जाएंगे सारे के सारे ऑलराउंडर्स। तो सुंदर की फॉर्म को देखते हुए छठे नंबर पर रखे जाने चाहिए वॉशिंगटन सुंदर। और स्क्वाड देख के आपको पता लग ही गया होगा कि कोई डेडिकेटेड स्पिनर जैसे चहल या फिर अश्विन तो है नहीं, तो सातवें नंबर पर मेरे हिसाब से लिया जाएगा अक्षर पटेल को।
फिर आठवां नंबर आ जाएगा, तो आठवें नंबर पर मुझे तो नजर आ रहे हैं भाई दीपक चाहर। काफी टाइम से इंजर्ड थे, लेकिन बैटिंग और बॉलिंग दोनों से योगदान दे सकता है भाई ये बंदा। फिर नौवें स्थान पे शायद जगह बनाएंगे लॉर्ड ठाकुर यानी शार्दुल ठाकुर, और दसवें और ग्यारहवें स्थान पर खेलेंगे उमरान मलिक और मोहम्मद सिराज। तो ये तो थी मेरी Playing 11 इस अगले match के लिए, मतलब कल का जो पहला match है उसके लिए। क्या आप सहमत हैं इस Playing 11 से मेरी वाली? तो कमेंट्स में सहमत लिख दो, और या फिर आपको लगता है कि कुछ बदलाव होने चाहिए तो वो भी लिख दो कमेंट्स में, या फिर अपनी Playing 11 जो है आपने सोच रखी है अपने दिमाग में तो वो भी कमेंट्स में लिख के बता दो यार, क्या पता क्रीम 11 पे किसी का फायदा ही हो जाए। और हाँ, Uncut को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।